giriraj_singh आजकल भविष्य वक्ता हो गए हैं। जो भविष्यवाणियां कर रहे हैं वो सच भी साबित लेकिन हो रही है। उन्होंने कहा कि ललन जी जाएंगे, लालू के साथ प्लेन में सफर कर रहे थे, दिल्ली से patna आ रहे थे, patna उतरते ही उन्होंने कह दिया था कि ललन जी जाएंगे। तेजस्वी ने उसको कहा भी था कि भीतर की बातें अंदर की बातें बाहर नहीं आनी चाहिए, वो हमसे बड़े हैं। लेकिन giriraj_singh ने कह दिया था कि ललन जी जाएंगे, क्योंकि ललन सिंह ने ठेका लिया था तेजस्वी यादव को मुख्यमंत्री बनाने का। अब ललन सिंह चले गए, तेजस्वी का जो भविष्य है वो अधर में लटक गया। giriraj_singh ने फिर से एक भविष्यवाणी कर दी है, नीतीश बस खरवास बीतने की देरी है, जाने वाले हैं, क्योंकि ललन सिंह जो ठेका लिए हैं तेजस्वी को मुख्यमंत्री बनाने का, वो निश्चित तौर पर पूरा करेंगे। सुनवाते हैं पहले giriraj_singh को।
राष्ट्रीय अध्यक्ष बन करके अपनी लुटिया तो बचा लिया, लेकिन लालू जी के चक्रव्यूह में पूरी तरह फंसे हुए हैं। मैंने कोई गलत नहीं था कहा था, नीतीश कुमार कुछ ही दिनों के मुख्यमंत्री के मेहमान हैं। लालू जी किसी भी दिन इनको मुख्यमंत्री पद से हटा सकते हैं और तेजस्वी मुख्यमंत्री बन सकता है। लालू जी के पास में पूरी गणित उनके साथ है और इनके विधायक भी उनके साथ हैं। अब नीतीश जी के सामने चुनौती है कि एक बार तो आपने अपनी लुटिया बचा ली, अब आगे लालू जी के चक्रव्यूह से कैसे निकल पाएंगे, उम्मीद कम है। बिहार सरकार के मुख्यमंत्री अपने आप को बचा लें। हो सकता है कि 14 जनवरी के पहले भी ये घटना घट सकती है और नहीं तो घटना तो घटनी।
सुना आपने? अब giriraj_singh की ये भविष्यवाणी कितनी सही साबित होगी, इस पर हम कान लगाए और नजर गड़ाए रखे हुए हैं कि कब giriraj_singh की ये भविष्यवाणी सही साबित हो। ऐसी तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए हमारे साथ।